हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? चलिए तो मैं आज एक socks लेकर आई हूँ जो कि ये मोज़ा 10 साल के बच्चे के लिए मैं बनाऊंगी और बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर ले और लाइक कर दे, कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू कर लेते हैं। तो जिसके लिए मैंने 100 ग्राम ऊन ले लिया है और 10 नंबर का कांटा लिए है और इसे अब मैं फंदे लेकर इसे हम छान लेंगे। तो ये एक तरफ से दोहरा ऊन रखेंगे, एक तरफ से एक हरा रखेंगे और दोनों को पकड़कर अच्छे से हम इसे फंदे लेते हुए छान लेंगे। और ये हम 52 फंदे लेंगे, बावन घर से हम बना रहे हैं। पहले मैंने मोज़ा बनाया था, दिखाया था आपको, वीडियो में डाली हूँ। तो वो 60 घर का बना है, तो वो बड़े साइज का बना है और ये बच्चे का मैं बना रही हूँ। तो ये मैं 52 फंदे ले ली हूँ, बावन घर मैंने बना लिए हैं। और फंदे लेने के बाद दो गांठ वहाँ पे लगा देंगे और इसे अब हम बुन लेंगे। ये हम बुनेंगे 22 तीली मैंने बुना है, तो यानी कि 11 लाइन हुआ है। तो ये 11 लाइन हो चुका है। 22 कांटा बुनने पे 11 लाइन तैयार होता है। तो अब यहाँ से मैं इसे 11 घर घटा दूंगी। तो अब मैं इसे 11 फंदे घटा रही हूँ और ये 11 फंदे मैंने घटा लिया है। तो अब मैं उसी ऊन से 11 घर फिर से फंदे लेकर छान लूँगी और ये 11 फंदे मैं ले लूँगी। और ये यहाँ मेरा 11 हो चुका है। तो अब मैं इसे बुन लूँगी और पूरा लास्ट तक बुनूँगी। और ये देख सकते हैं ऐसे ही बुनना है। यहाँ पे धागा को थोड़ा सा हम टाइट कर कर बुनेंगे, नहीं तो यहाँ पे थोड़ा सा ढीला टाइप से हो जाता है। तो मैं पूरा लास्ट तक बुन ली हूँ और उसके बाद वहाँ से यहाँ से मैंने 11 बुना है और यहाँ से मैं एक एक घर घटा दूंगी। तो 11 घर फिर घटाती जाऊंगी हर दूसरे कांटे पे।
यहाँ पे देखिए घट चुका है, वहाँ तक घट चुका है, तो यहाँ भी मैं घटा रही हूँ। और हर कांटा में एक एक घर घटाते जाएंगे। तो ये यहाँ देख सकते हैं ग्यारह घर घट चुका है। तो यहाँ से अब मैं ग्यारह घर घट चुका है तो वहाँ से अब एक एक घर फिर बढ़ा रही हूँ, नीचे से फंदे लेकर मैं बढ़ा ली हूँ और यहाँ पूरा फिर से बढ़ जाएगा। पहले मैंने ग्यारह फंदे से छान लिया है और ग्यारह घर घटाया है और ग्यारह घर फिर से मैंने बढ़ा लिया है। हर दूसरे कांटे पे बढ़ेगा। और यहाँ से फिर से अभी पूरा ग्यारह नहीं हुआ है तो मैं बढ़ा रही हूँ। तो यहाँ से फिर हम बढ़ा लेंगे और पूरा बुन लेंगे। और यहाँ से देख सकते हैं पहले मैंने ग्यारह घर घटाया है, उसके बाद फंदे लेकर घर बढ़ाई हूँ, उसके बाद घटाई हूँ, फिर बढ़ाई हूँ और यहाँ तक पूरा हो चुका है। तो यहाँ से अब मैं बावन घर घर से फंदे से मैंने छाना था, तो यहाँ पे मैं घटाऊंगी कितना, छब्बीस घर घटा दूंगी पूरा। अब यहाँ लास्ट तक हो रहा है, लास्ट का मैंने ये छब्बीस घर घटाया है, फंदे घटा दी दूंगी। और यहाँ से जो मैंने स्टार्ट किया था वहाँ से फिर मैं छब्बीस घर यहाँ से ले लूँगी, तो मेरा टोटल बावन घर हो जाएगा। छब्बीस घर उधर बचा हुआ है, छब्बीस घर इधर से हो जाएगा। तो इस तरह से मैं साइड से ऊन दूसरा ऊन लगाकर इसे मैं फंदे लेते हुए बुन रही हूँ, घर उठा लूँगी और यहाँ छब्बीस घर उठा लेंगे। और यहाँ से आप दोनों को पकड़ते हुए आगे की तरफ से बुनेंगे, पीछे की तरफ से नहीं बुनना है। और ऊपर का मैं बूट बुनूंगी और यहाँ देख सकते हैं अब दोनों को मैं पकड़कर बुन लूँगी। और इसे आप जितना बड़ा रख सकते हैं, ऊपर का जो बूट का जो होगा यहाँ से अच्छे से पकड़कर आगे ही इसे बिनना है और बस उल्टा उल्टा ही बुनना है। और इसी तरह हम बुनते जाएंगे। पूरा ऊपर तक का मेरा वीडियो डिलीट हो गया था, इसलिए सॉरी, आप उस वीडियो में देख लेंगे। तो यहाँ पर का वीडियो स्किप हो गया है। तो ये मैंने मोज़ा सी लिया है।
और इधर साइड से मैंने बटन का उठाकर बारह घर मैंने उठाकर इसे बटन पट्टी की तरह बुन लिया है और यहाँ पे बटन लगा पहनने में बहुत ही आसान होता है और बच्चे इस तरह का मोज़ा बहुत ही पसंद करते हैं क्योंकि ये चप्पल में भी पहन सकते हैं और जूता में भी पहन सकते हैं।
पहनिए।
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.